अब हम फेस के अंदर कलर फिल करते हैं। सबसे पहले आप स्किन लेयर को सेलेक्ट कर लें और कलर फिल करने के लिए हम पेंट बकेट टूल चूज़ करते हैं। लेकिन हमारा फोरग्राउंड कलर ब्लैक कलर है और हमें स्किन टोन वाला कलर फिल करना है। आप ऑल्ट की प्रेस करके करंट टूल और आई ड्रॉपर टूल में स्विच हो सकते हैं। उसके बाद कलर को पिक करें और जैसे ही आप ऑल्ट की को रिलीज करेंगे आपका पेंट बकेट टूल वापस आ जाएगा। उसके बाद मैं जूम करके यहाँ क्लिक करता हूँ और कलर फिल हो गया है, लेकिन ये कलर हेयर वाले एरिया के अंदर भी फ्लो हो गया है। सबसे पहले हम कंट्रोल जेड करते हैं और उसके बाद हम इलस्ट्रेशन वाली लेयर पर चलते हैं। यहाँ पर हमें इस स्ट्रोक को क्लोज़ करना पड़ेगा, उसके लिए हम पेंसिल टूल चूज़ करते हैं। डी प्रेस करेंगे तो डिफ़ॉल्ट कलर आ जाएंगे और उसके बाद आप इस तरीके से क्लिक एंड ड्रैग करके इस स्ट्रोक को क्लोज़ कर सकते हैं। मुझे लगता है कि ये एरिया भी ओपन हो सकते हैं तो मैं इसको भी क्लोज़ कर देता हूँ। I think अब क्लोज़ हो चुका है। उसके बाद वापस हम स्विच होते हैं स्किन लेयर पर और स्किन टोन को चूज़ करते हैं ऑल्ट प्रेस करके। अब हमें पेंट बकेट टूल चूज़ करना है, उसका कीबोर्ड शॉर्टकट जी है। जैसे ही आप जी प्रेस करेंगे टूल एक्टिवेट हो गया है। क्लिक करें और कलर फिल हो गया है। इस एरिया के अंदर स्किन टोन वाला कलर फिल हो गया है, लेकिन हमें ये डिलीट करना है। उसके लिए हम मैजिक वॉन्ड टूल सेलेक्ट कर लेते हैं। इसे सेलेक्ट करें। I think ये पूरा ही सेलेक्ट हो गया है। मुझे इरेजर टूल यूज़ करके इरेज करना पड़ेगा। ई प्रेस करेंगे तो इरेजर टूल एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद आप इस तरीके से जैसे ब्रश यूज़ करते हैं वैसे ही इसे इरेज कर सकते हैं। अब हम हेयर के अंदर कलर फिल करेंगे। सबसे पहले हेयर का कलर पिक कर लेते हैं। मैं ये वाला डार्क कलर हेयर में फिल करना चाहता हूँ। आई ड्रॉपर टूल चूज़ करता हूँ। कलर पिक हो गया है। उसके बाद हम यहाँ जी प्रेस करेंगे जिससे कलर फिल कर सकें। और जब भी आप कलर फिल करें सबसे पहले आप लेयर सिलेक्शन का ध्यान रखें। जैसे मुझे हेयर के अंदर कलर फिल करना है तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ। क्लिक करें और कलर को फिल करें। कई बार जब आप कलर को फिल करते हैं तो इस तरीके के वाइट कलर के पिक्सल्स दिखाई देने लग जाते हैं। इनको फिल करने के लिए आप पेंसिल टूल चूज़ कर लें और पेंट करना स्टार्ट कर दें। पेंसिल का साइज इंक्रीज करता हूँ। इस तरीके से वाइट कलर के पिक्सल्स फिल हो गए। अब मैं ये सेम कलर बूट्स के अंदर भी फिल करना चाहता हूँ, तो सबसे पहले मैं बूट वाली लेयर को सेलेक्ट करूँगा। कंट्रोल जीरो प्रेस करते हैं फिट टू स्क्रीन के लिए और यहाँ पर मैं ये कलर फिल कर देता हूँ। जी प्रेस करूँगा तो पेंट बकेट टूल आ जाएगा और इस तरीके से हमने ये कलर यहाँ पर भी फिल कर दिया है। अब बार बार क्लिक करने की बजाय पेंसिल टूल चूज़ कर लें और पेंट करना स्टार्ट कर दें, जिससे कि ये वाइट कलर के जो पिक्सल्स कई बार रह जाते हैं वो पेंट हो जाएंगे।
अब मैं टॉप के अंदर कलर फिल करता हूँ, उसके लिए मैं टॉप लेयर को सिलेक्ट करूँगा और सबसे पहले हम कलर पिक कर लेते हैं। मैं ये कलर पिक करता हूँ। कलर पिक करने के लिए आई प्रेस करें, आई ड्रॉपर टूल आ जाएगा। उसके बाद जी प्रेस करेंगे, पेंट बकेट टूल आ जाएगा और क्लिक करें। जैसे मैं इस एरिया के अंदर, इस एरिया के अंदर और यहाँ पर ये कलर चाहता हूँ और यही कलर मैं पैंट के अंदर भी फिल करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले पैंट की लेयर को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर, यहाँ पर और ये साइड वाले एरिया के अंदर हम सेम यही कलर फिल कर देते हैं। अब हम नेक्स्ट कलर पिक करते हैं जो कि ये है। ऑल्ट प्रेस करूँगा, ये कलर पिक कर लेता हूँ। उसके बाद मैं ये कलर पैंट के अंदर फिल कर देता हूँ। पैंट की लेयर पहले से ही सेलेक्टेड है। जो एरिया काफ़ी छोटे-छोटे हैं जिस पे मैं क्लिक नहीं कर सकता उसको मैं पेंसिल टूल से पेंट करूँगा। जैसे कि यहाँ पर क्लिक करना पॉसिबल नहीं है, उस केस में मैं यहाँ पर पेंसिल टूल से पेंट करूँगा। और अब सेम यही कलर हम यहाँ टॉप में फिल कर देते हैं। उसके लिए सबसे पहले टॉप लेयर को सेलेक्ट करेंगे और पेंट बकेट टूल चूज़ करेंगे जी प्रेस करके। और सेम यही कलर मैं कैप में भी फिल करना चाहता हूँ। सबसे पहले इसको सेलेक्ट करें और क्लिक करें। अब मैं स्किन टोन को सेलेक्ट करता हूँ और फेस के ऊपर थोड़ा सा वर्क कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो स्किन वाला कलर है आइज़ के अंदर चला गया है, उसको फिक्स करते हैं। सबसे पहले आप डी प्रेस करें, एक्स प्रेस करेंगे तो कलर स्विच हो जाएंगे और यहाँ पर मैं वाइट कलर पेंट कर देता हूँ। तो पेंसिल टूल पर स्विच होते हैं और इसका साइज़ थोड़ा रिड्यूस करना पड़ेगा। आइज़ में कलर फिल करने के लिए आप कोई डार्क कलर चूज़ कर सकते हैं, जैसे कि ब्राउन कलर की आइज़ होती हैं, तो मैं ये कलर पिक कर लेता हूँ। यहाँ हमने आईब्रोज़ के अंदर कलर फिल नहीं किया है, उसके लिए हम हेयर वाली लेयर को सेलेक्ट करते हैं और ये वाला कलर पिक करते हैं ऑल्ट प्रेस करके। यहाँ पर मैं ऑरेंज कलर की टोन ले लेता हूँ।
अब हम लिप्स को थोड़ा सा डिफरेंट कलर का शेड दे देते हैं। उसके लिए हम स्किन टोन को सेलेक्ट करेंगे। आई प्रेस करके मैं कलर पिक कर लेता हूँ और थोड़ा सा हम डार्क कलर का शेड चूज़ करेंगे।